आज भारत सरकार के केंद्रिय अवित मंत्री श्रीवरी निर्मला सीता रहमन जी ने जो बजट प्रस्तुत किया है उसमें समाज के सभी वर्गों के हितों की रक्षा की गई मुख्यता जो चार जाति हमारे प्रधान मंत्री जिने गिनाई हैं महिला युवा अंदाता और ग्री इन चार जातियों का विशेश रूप से इस भजट में ध्यान रखा गया है जहां इस भजट में महिलाओं से जुड़ी योजनाओं के लिए तीन लाग करोड़ पे के भज दन किया गया है वहीं युवाओं से जुड़ी योजनाओं के लिए दो लाग करोड़ पे के बजट की विवस्ता की गई इससे त्रिक्त पांच साल में चार करोड़ नौजवानों को रोजगार देने का लक्षय रखा गया है और सौ शहरों में इंडस्तिर पार्क और द्य देश के ग्रीब लोगों के लिए जो प्रधानमंत्री जी ने करोना काल में प्रधानमंत्री अनकल्यान योजना चलाई थी देश के असी क्रोड़ ग्रीब लोगों को हर माँ पांच किलो अनाज मुफ्त देने वो योजना आगे भी जगातार चलती रहेगी इसका की गई है इसके साथ साथ अनेक जो हमारे वर्ग है उनके हितों की लक्षा की गई है एक क्रोड के सान्दों को जो प्राकृति खेती है उसका लाब मिले उसके लिए भी लक्षय इसमयर रखा गया जो मारा करमचारी वर्ग है उसको income tax में standard reduction जो 50,000 पे थी उसको बढ़ा कर 75,000 किया गया है और वेतर भोगियों के लिए भी इस reduction में जो है वो बढ़ोत्री की गई है बाकी income tax में भी जो आय करदाता है उनको भी राहत देने का काम इस budget में हुआ है और सबसे बड़ी बात कि हिमाचल परदेश में जो पिछले साल प्राकृतिक आपदाई थी उस आपदा से हुए नुक्सान की भरपाई करने का आश्वाशन भी इस budget में वित मंत्री ने दिया है जिसके लिए हिमाचल परदेश भारती जनतापार्टी आधरनिया परदान मंत्री श्री नेंदर मुदी जी और केंद्रिया वित मंत्री श्रीमती निर्मला सीतरमन जी का बहुत बहुत धन्यवाद करती है अब आर परकर करती है नेमाचल.केष्री